नमस्कार दोस्तों, मैं मुकुंद राउत, आपका स्वागत है laundry knowledge and chemicals में। दोस्तों, ये जो इंक का स्टेन है और ये जो है, ये यहाँ पे स्टिकर लगे वाला था, ये स्टिकर का बहुत हार्ड स्टेन है। ये देख लीजिए, स्टिकर का स्टेन है। और इस कपड़े का प्रॉब्लम क्या है कि ये कपड़े पे प्रिंट है और इस पे डायमंड चिपकाए वाले थे, तो क्या हो गया कि ये डायमंड निकल गए, तो फिर ये अच्छा नहीं लग रहा है। तो कस्टमर ने क्या कहा है कि ये इसको क्या करो कि इसको ये रिमूव कर दो पूरा। तो शॉप पे क्या होता है कि वो शॉप पे कपड़े लिए जाते हैं और कहा जाता है कि ठीक है, आपको कॉल करके बोल दिया जाएगा ये निकलता है या नहीं निकलता, निकलता है तो कितना चार्ज लगता है। तो दोस्तों, इसको हमने चेक कर दिया है और चेक करके हमने कस्टमर को बोल दिया है तुम्हारे स्टेन निकल जाएंगे, मगर ये जो प्रिंट है क्योंकि हमें रबिंग करना पड़ता है तो ये प्रिंट निकल सकती है। तो कस्टमर एग्री हो गया। तो ये इसी तरह का ब्लैक स्टेन था इंक का यहाँ पे, वो पूरा का पूरा हमने निकाल दिया है। आपको सैंपल के तौर पे दिखाते हैं एक छोटा निकाल के। कस्टमर को बोल दिया है हमने कि इसका आपको डेढ़ सौ रुपये चार्ज लगेगा और आपका स्टेन निकल जाएगा। देखते हैं हमने कैसे निकाला था इसको। और कस्टमर भी डेढ़ सौ रुपये चार्ज देने के लिए रेडी है। तो सिंपल सा अपना वही फंडा है इंक स्टेन के लिए कि पहले एस सी आई लगा दो और फिर एक्सल stain remover लगा दो। तो एस सी आई लगाते हैं, एस सी आई लगा के बॉटल के टोक से थोड़े रगड़ देते हैं, कपड़ा बिगर गीला किए, और फिर क्या करते हैं, एक्सल स्टेन लगा, एक्सल stain remover लगा देते हैं और बॉटल के टोक से इसको रगड़ देते हैं और टूथब्रश से ब्रशिंग करते हैं। ये देख लीजिए, पूरा का पूरा निकल गया। ज़रूरत पड़ने पर हम इसको डबल एस सी आई डाल देते हैं और फिर एक्सल डाल देते हैं। हमने तो चेक कर लिया था, कस्टमर को बोल भी दिया है कस्टमर राजी भी हो गया है। प्रिंट के बारे में भी हमने बता दिया है, हो सकता है आपकी प्रिंट चले जाएगी। तो देख लीजिए, ये पूरा का पूरा स्टेन निकल गया है और ये फैले वाला वॉश करते ही निकल जाएगा। इसी तरह से एक कपड़े का हमने चेक कर लिया है। अभी क्या करते हैं, दूसरे कपड़े का चेक करते हैं। ये जो स्टेन है, ये देख लीजिए, ये स्टिकर का स्टेन है, स्टिकर है। तो शॉप पे क्या होता है कि समझ में नहीं आता है कि ये दाग निकलेगा या नहीं निकलेगा। फिर क्या करते हैं, कस्टमर का नंबर ले लेते हैं और फिर बोलते हैं कि आपको बताया जाएगा ये दाग निकलता है या नहीं निकलता, निकलता है तो कितना चार्ज लगेगा। पहले हमने एक्सल एस सी आई डाल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर से एक्सल डाल देंगे। और ये पूरा का पूरा स्टेन निकल गया है दोस्तों, ये देख लीजिए। और ज़रूरत के हिसाब से यही क्रिया डबल करते हैं, पहले एस सी आई फिर एक्सल। देख लीजिए पूरा निकल गया है। तो कभी भी स्टिकर का दाग अगर आपके ध्यान में आता है, आपके लॉन्ड्री में आता है स्टिकर का दाग, तो आप डायरेक्ट यही क्रिया करके गारंटी दे सकते हैं। तो दोस्तों अभी ये दूसरा कपड़ा है, इसमें भी क्या हो गया है कि अभी ये ये गम हमें निकालना है। तो इसके लिए वही फार्मूला है, S C I stain remover. ये लगा दिया हमने S C I stain remover और ये एक्सल stain remover. ये दोनों जो है S C I stain remover, Excel stain remover, आप कपड़ा गीला करके ही लगा दीजिए। और जो स्ट्रोकर जंग निकालने वाला और फ्लायर stain remover है, उसको कपड़ा गीला करके लगा दीजिए और इसी को कपड़ा बिगर गीला किए लगा दीजिए, तो परफेक्ट रिजल्ट आ जाता है। जिसका उसका नेचर होता है, इस हिसाब से काम करेंगे तो परफेक्ट रिजल्ट आ जाता है।
ये देख सकते हैं, ये बहुत हार्ड स्टेन था गम का, मगर ये निकल जाता है। कितना भी हार्ड गम का स्टेन हो, हंड्रेड परसेंट निकालने की गारंटी दे जी, दे दीजिए। पहले एस सी आई लगा दीजिए, फिर एक्सल लगा दीजिए, फिर टूथब्रश से ब्रशिंग कर दीजिए और ज़रूरत पड़ती है उसी तरह से यही क्रिया डबल टिबल कर सकते हैं और कस्टमर को निकाल के ही दे सकते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह के अगले वीडियो में मिलते हैं महत्वपूर्ण वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।